हलो दोस्तों मैं ब tra지를 स्वागत करता हूं आपका फिए इन क्लासी सब्स, हमारे मन में क्या आता है जब ये मन में सोचे की पूरा बैंक काप डूब रहा है जिस बैंक में हमारा पैसा रखा हुआ है वो बैंक का बंद होने वाला डूब रहा है तो मन में घबराट से आती है कि अरे इस इतना मेहनत से मैंने पैसा कमाया इतने एक एक पैसे जोड़े क्या होगा उस पैसे का तो आप कुछ हद तक सुरचित हैं आप सही सुन रहा हैं कु और 100% प्रोटेक्टेड बट आपका कुछ पैसा सुरचित है आर्बी आई की एक होली ओंड सबसेडरी है जिसका नाम है डी आई सीजी सी डिपॉजिट एंसुरेंस एंड क्रेडिट गारंटी कॉर्पोरेशन ये क्या है ना आर्बी आई का इसमें 100% पैसा लगा हुआ है हो पहले ये लिमिट एक लाग तक थी लेकिन अब इस लिमिट को बढ़ा करके पांच लाग सरकार ने कर दिया है गहिए ऐगर 5 लाग तक आपका किसी बैंक में पैशा है इसको बंद निया जाएगा तो इसमें क्या होगा कि जो उसके डिपोजिटर्स हैं उनको पांच लाख रुपए सबसे पहले प्रोवाइड कराया जागा कैसे प्रोवाइड कराया जागा कितने दिनों में प्रोवाइड कराया जागा सबसे मन में यह सवाल आ रहा होगा तो आपको पहले जो एक लाख फाला नियम थक एक लाख तक प्रोटक्ट है उसमें आपको 8 से 10 साल लग जाता था फिर मतलब कोई मतलब नहीं रहा जाता था भूला भटका कहीं से अब मालनो एक लाख रुपे रखे हो एक लाख 10 साल बाद मिले जाए क्या फायदा है आपने पैसे तो आज के लिए जोड़े है ना तो बहुत टीडियस और लंबा प्रोसेस था लेकिन अब सरकार ने कहा है कि नहीं इस पैसे को आपको 90 दिनों के कोई जुरुत नहीं है यह बैंक की बात है बैंक क्या करते हैं बैंक और आर्बियाई की बीच की बात है वो कैसे पैसा उसको देते हैं एंसोर करवाते हैं जो भी करवाते हैं इससे डिपॉजिटर का कोई मतलब नहीं होता है जो भी प्रेमियम होता है जो भी सब बैंक अपने बैंकों को घुल नहीं करता है भारत में जितनी बैंकिंग, जितने भी बैंक हैं, सबको RBI cried just friend करता है और जिनको और बिया गवरन करता है उनके सारे पैसे सुरचेगे हे're मतलब कि या तो आपका कोई निसलाइज बैंक हो, प्राइबेट बैंक हो, ग्रामीड बैंक हो, को आपरेटिव बैंक हो, मतलब एनी टाइप अब बैंक, सारे बैंकों में आपका पैसा पांच लाग तक सुरच्छित है, तो कैसी लगे आपको यह जानकारी, कमेंट करके करिये है, तory बद